तो भाई the prize fighter Kevin Owens का होने वाला है रिटर्न एंड बहुत ही बुरी तरह से अटैक करने वाले हैं Roman Reigns के ऊपर। भाई WWE के ELEMINATION CHAMBER में आपको पता ही होगा कि Sami Zayn versus Roman Reigns का मैच कंफर्म हो गया है। ऐसे में भाई बहुत लोग सोच रहे हैं केविन ओवेंस कहाँ है। भाई केविन ओवेंस जब से रॉयल रंबल में पीटे हैं THE BLOODLINE के हाथों, तब से एक भी बार देखने को नहीं मिले हमको। ऐसे में भाई बहुत से फैंस का ये क्वेश्चन है कि केविन ओवेंस इंजर्ड हो गए हैं क्या, लेकिन बता दूँ आपको भाई केविन ओवेंस इंजर्ड नहीं हुए हैं, केविन ओवेंस पूरी तरह से फिट है, मेडिकली क्लियर है। केविन ओवेंस को स्पॉट किया गया था बेसबॉल स्टेडियम में अपने फैमिली के साथ। भाई केविन ओवेंस पूरी तरह से फिट है एंड मेडिकली क्लियर भी हैं। तो भाई केविन ओवेंस का बस एक अच्छी स्टोरी एंगल बननी चाहिए, तब WWE रिटर्न करवाएगी। और ऐसे में भाई केविन ओवेंस आएंगे तो सबसे पहले Roman Reigns and the Bloodline के ऊपर अटैक करेंगे, क्योंकि उनका the Bloodline and Roman Reigns से अनफिनिश्ड बिजनेस है। आपने देखा ही होगा कि रॉयल रंबल में किस तरह से केविन ओवेंस को पीटा गया था THE BLOODLINE के हाथों। तो ऐसे में भाई जल्दी हमें केविन ओवेंस का रिटर्न देखने को मिल सकता है स्मैकडाउन या ELEMINATION CHAMBER में। और भाई Sami Zayn का हेल्प करते हुए पूरी तरह से नजर आने वाले हैं केविन ओवेंस, क्योंकि आपको पता ही होगा कि केविन ओवेंस के वजह से ही WWE के THE BLOODLINE टूटी है और Sami Zayn ने अटैक किया था Roman Reigns के ऊपर सिर्फ केविन ओवेंस की वजह से, क्योंकि THE BLOODLINE वाले रॉयल रंबल में केविन ओवेंस के ऊपर अटैक कर रहे थे एंड Sami Zayn से भी बोलते हैं कि अटैक करो केविन ओवेंस के ऊपर, लेकिन Sami Zayn उल्टा ही Roman Reigns के ऊपर अटैक कर देते हैं। इस वजह से भाई WWE में Roman Reigns versus Sami Zayn का मैच स्टार्ट हुआ था, मतलब इन दोनों का दुश्मनी स्टार्ट हुआ था वहीं से। तो भाई केविन ओवेंस ही वो जड़ है जिसकी वजह से Roman Reigns and Sami Zayn का मैच हुआ है, बना है एंड इन दोनों का फाइट होने वाला है। तो ऐसे में कंफर्म है भाई कि केविन ओवेंस Roman Reigns के लिए काल बन के आने वाले हैं और अपने फ्रेंड यानी कि Sami Zayn का हेल्प करते हुए नजर आने वाले हैं स्मैकडाउन या ELEMINATION CHAMBER में। और भाई ऐसा भी कुछ माना जा रहा है कि Kevin Owens and Sami Zayn WrestleMania में अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए चैलेंज करने वाले हैं जिमी ऊसो एंड जे ऊसो को, शायद ऐसा हो सकता है। भाई ऐसे में आप बहुत लोग ये सोच रहे होंगे जिमी ऊसो वर्सेस जे ऊसो का मैच होने वाला है, तो भाई इसके ऊपर मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बनाया हूँ कि होगा कि नहीं। ऐसे में अभी बस रूमर्स है भाई, होने वाला है ये नहीं कंफर्म है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। तो भाई आपको बता दूँ WWE में आपको रेसलमेनिया में THE BLOODLINE के दोनों member Jey Uso and Jimmy Uso and Sami Zayn and Kevin Owens का मैच देखने को मिल सकता है टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। और ये स्टोरी लाइन आगे कंटिन्यू रहेगी Sami Zayn and Kevin Owens का और THE BLOODLINE का। इस स्टोरी एंगल में सिर्फ Roman Reigns बाहर रहेंगे इक्वेशन से, वैसे वो भी साथ देंगे, लेकिन Cody Rhodes, Kevin Owens and Sami Zayn आपको एक पेज पे नजर आएंगे एंड Roman Reigns की THE BLOODLINE एक पेज पे नजर आएगी कुछ दिन बाद। तो भाई वीडियो जरूर प्लीज़ लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks.